दिल्ली में सोनिया गांधी के निवास पर कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई है। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ, ज्योतिरादित्य सिंधिया, प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया मौजूद रहे। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने 80 सीटों पर अपने उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए हैं। हालाँकि नामों की घोषणा बाद में की जाएगी। जो नाम तय किए गए हैं, उनमें 50 फ़ीसदी से ज़्यादा वर्तमान विधायक हैं। बाकी वह उम्मीदवार हैं जो 2013 के विधानसभा चुनाव में कम वोटों के अंतर से चुनाव हारे थे। पीसीसी चीफ कमलनाथ के मुताबिक उनतीस तारीख तक उम्मीदवारों की सूची जारी की जा सकती है। पार्टी के प्रदेश चुनाव प्रभारी दीपक बाबरिया ने यह भी बताया है कि उपयुक्त समय पर कांग्रेस उम्मीदवारों के नाम की घोषणा करेगी। और इस खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए सीधे रुख करते हैं न्यूज़ रूम का, जहाँ से हमारे editor in chief Sunil Shrivastava हमारे साथ बने हुए हैं। सुनील जी, आज सीसी की बैठक हुई है, क्या कुछ इस बैठक में निकलकर सामने आया है और कौन से नाम जो फ़िलहाल संभावित माने जा रहे हैं?
बिल्कुल रोमिता, अगर हम बात करें कांग्रेस की तो कांग्रेस की जो बैठक हुई है आज केंद्रीय चुनाव समिति की, उसमें जो नामों पर विचार किया गया है उनमें जो मौजूदा विधायक हैं, लगभग 45 विधायक हैं मौजूदा, जिनके टिकट लगभग तय कर दिए हैं यहाँ पर सीएसी ने। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो 35 में से लगभग 30 चेहरे वो हैं जो 2013 का चुनाव बेहद कम अंतर से चुनाव हारे हैं, यानी 5000 के वोटों से कम अंतर से जो चुनाव हारे हैं उनको यहाँ पर मौका दिया गया है। साथ ही अगर हम बात करें कुछ युवा चेहरों को भी यहाँ पर मौका दिया गया है और खासतौर पर उन सीटों पर जिन पर विवाद की स्थिति नहीं थी, जिन, जिन पर सिंगल नाम थी या सर्वे में बेहतर परफॉर्मेंस था वहां, वहां पर, तो ये 80 सीटें हैं जिनको लगभग तय कर दिया गया है। अब सीईसी की जो सूची है, ये सूची कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी को सौंपी जाएगी और उसके बाद राहुल गांधी के अनुमोदन के बाद इन नामों का ऐलान कांग्रेस की तरफ से अधिकृत तौर पर कर दिया जाएगा। यानी 28 और 29 अक्टूबर तक कांग्रेस मध्य प्रदेश के लिए पहली सूची जो विधानसभा चुनाव है उसके लिए कांग्रेस अपनी सूची जारी कर देगी। जी
सुनील जी, अगर बात की जाए कि जिस तरह से जानकारी ये निकलकर सामने आ रही है कि मौजूदा विधायक हैं, जो 50 फ़ीसदी मौजूदा विधायक, उन्हीं को पार्टी टिकट देने जा रही है, इस भरोसे का क्या कुछ कारण देख रहे हैं?
देखिए रोमिता, अगर हम बात करें तो जो 45 विधायकों की बात हो रही है जिनको टिकट दिया जाना लगभग तय माना जा रहा है, उनमें अधिकांश चेहरे ऐसे हैं जो लगभग अच्छा परफॉर्मेंस है उनका सदन में, उन्होंने बात चाहे हम कांग्रेस की करें या जनता की करें, उन्होंने मजबूती के साथ उठाई है।
हम्म।
तो अगर 45 विधायकों में से हम मुख्य नामों को भी लें तो यहाँ पर जिस प्रकार से नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह है, चोरहट से उनका टिकट पक्का है। पवई, पवई से बात करें तो मुकेश नायक का टिकट पक्का है। साथ ही जीतू पटवारी की बात करें उनका टिकट पक्का है। पिछोर से केपी सिंह का नाम है। कोलारस से अभी उपचुनाव जो हुए थे कोलारस में महेंद्र सिंह यादव यहाँ जीते थे, उनका नाम पक्का है। साथ ही अगर हम यहाँ पर राघोगढ़ से बात करें जयवर्धन सिंह हैं, उनका नाम यहाँ पर कंफर्म है। राजनगर से लगातार जो तीन बार जीत चुके हैं, एक बार समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ चुके हैं कुंवर विक्रम सिंह, और उसके बाद कांग्रेस उन्होंने ज्वाइन की थी, तो कुंवर विक्रम सिंह का नाम कांग्रेस की तरफ से राज छतरपुर की राजनगर से कंफर्म है। देवरी से अगर हम बात करें तो हर्ष यादव पिछला चुनाव भी जीते और अभी हर्ष यादव का नाम पार्टी ने कंफर्म किया है। साथ ही अगर हम जबलपुर की बात करें तो यहाँ पर संजीव उइके का नाम कंफर्म है, तरुण भनोट का नाम कंफर्म है और इसके साथ कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जिन्होंने विपरीत परिस्थितियों में कांग्रेस का किला बचा कर रखा। जैसे हम भोपाल उत्तर की बात करें, आरिफ अकील का नाम कांग्रेस ने पहली सूची में कंफर्म कर दिया है, क्योंकि एक छत्र राज है, कांग्रेस के बड़े प्रचारकों को उत्तर भोपाल में जाने की जरूरत नहीं पड़ती है।
जी।
आरिफ अकील अपने व्यक्तित्व और अपने कट्टर वोटरों की वजह से वहां जीतते हैं, तो आरिफ अकील का नाम भी यहां पर तय किया गया है। साथ ही हम विजयपुर की बात करें यहां पर अगर, तो यहां पर रामनिवास रावत जो कि कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हैं, उनका नाम कंफर्म है। बड़वानी जिले की अगर हम राजपुर सीट की बात करें तो कांग्रेस के जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं और राष्ट्रीय सचिव रह चुके हैं बाला बच्चन, उनका नाम भी कंफर्म है। यहाँ पर पार्टी ने, पार्टी आला कमान ने यहाँ पर जो केंद्रीय चुनाव समिति है उनने मोहर लगा दी है, क्योंकि बाला बच्चन की बात करें उपनेता प्रतिपक्ष भी हैं और सदन में एक मजबूती के साथ यहाँ पर बात उठाते हैं। अब अगर हम रोमिता अगर बात करें यहाँ पर जिन विधायकों का नाम पहली सूची में नहीं है, उनमें सबसे पहले नाम आता है अटेर से हेमंत कटारे का, क्योंकि हेमंत कटारे का नाम जिस प्रकार से विवादों में आया, यहाँ पर एक केस में भी उनका जो केस हुआ था उसमें भी नाम आया, इससे कहीं ना कहीं पार्टी की छवि धूमिल हुई थी। इस कारण से पहली सूची में अगर हम बात करें तो हेमंत कटारे का नाम नहीं रखा गया है।
हम्म।
टीकमगढ़ के जतारा की बात करें तो दिनेश अहिरवार, क्योंकि दिनेश अहिरवार चुनाव जीतने के बाद भाजपा में जाने की लगातार अटकलें चल रही थी कि संजय पाठक के बाद दिनेश अहिरवार बीजेपी का दामन थाम सकते हैं, इसलिए दिनेश अहिरवार का नाम भी पहली सूची में कांग्रेस ने नहीं रखा है। साथ ही टीकमगढ़ जिले की एक सीट और है खरगापुर, चंदा सुरेंद्र सिंह गौर यहां पर विधायक हैं, लेकिन अगर हम बात करें तो अजय सिंह यादव जो कि कांग्रेस के प्रवक्ता हैं वो भी वहां से दावेदारी कर रहे हैं, इसलिए खरगापुर को भी अभी किसी प्रकार की चर्चा नहीं हुई। खरगापुर में दो या तीन नामों का पैनल है, इसलिए दूसरी सूची में खरगापुर का जो कैंडिडेट हैं वो बाद में डिक्लेयर किया जाएगा।
हम्म।
सिंगरौली की चितरंगी है, वहां से सरस्वती सिंह है, उनके नाम का भी यहां पर अभी जिक्र नहीं किया गया, वहां पर भी थोड़ी विवाद की स्थिति इसलिए नहीं। और अनूपपुर के कोतमा की हम बात करें तो मनोज अग्रवाल जो कि कांग्रेस के विधायक हैं, उन उस सीट पर भी विचार नहीं किया गया। साथ ही पुष्पराजगढ़ के सीट है, यहाँ पर फुंदेलाल मार्को, उनका भी नाम पहली सूची में नहीं है। डिंडोरी से ओमकार सिंह मरकाम और लांजी से हेरा कावरे, ये वो नाम है जिनका नाम हमारे जो सूत्र बता रहे हैं, इनका नाम पहली सूची में नहीं है, बाकी 45 विधायकों का नाम है। अगर हम दूसरे लोगों की बात करें जो 2013 का चुनाव बेहद कम अंतर से हारे या जिनका बेहतर परफॉर्मेंस है, उन लोगों की हम बात करें तो यहाँ पर विजय राघवगढ़ से अगर हम बात करें, विजय राघवगढ़ क्योंकि संजय पाठक पिछला चुनाव 2013 का कांग्रेस से लड़े थे, वो भाजपा में शामिल हो गए थे।
जी। हम्म।
अब भाजपा से जो अभी कांग्रेस में शामिल हुई हैं पद्मा शुक्ला, उनका टिकट पार्टी ने लगभग तय कर दिया है। संजय पाठक के खिलाफ पद्मा शुक्ला यहाँ चुनाव लड़ेंगी। साथ ही अगर हम बात करें तो इस बार सोनकच्छ से जो बात हो रही है वो सज्जन सिंह वर्मा चुनाव लड़ेंगे, पूर्व सांसद हैं। अलोट की हम बात करें, पूर्व सांसद प्रेमचंद गुड्डू यहाँ चुनाव लड़ेंगे। ग्वालियर से प्रद्युम्न सिंह तोमर चुनाव लड़ेंगे, पिछला चुनाव 2013 का वो हारे हैं। खुरई से अरुणोदय चौबे का नाम लगभग तय माना जा रहा है, उनको उनको कंफर्म किया गया है। बंडा से नारायण प्रजापति जो पूर्व विधायक हैं उनको यहाँ तय किया गया। तो कुल मिलाकर टीकमगढ़ से अगर बात करें तो पूर्व मंत्री ही यादवेंद्र सिंह और ब्रजेंद्र सिंह राठौर पृथ्वीपुर से, ये नाम लगभग तय हैं।
हम्म।
और ये सूची, पहली सूची राहुल गांधी के अनुमोदन के साथ 28 या 29 अक्टूबर को कांग्रेस जारी कर देगी। जी
सुनील जी, अगर बात की जाए कि जिस तरह से पहली सूची के बारे में आपने बताया, दागी विधायकों से या नेताओं से दूरी बनाई है पार्टी ने, तो क्या ये माना जाए कि अब स्वच्छ छवि के साथ चुनाव में पार्टी लड़ना चाहती है, या अभी इंतजार किया जा रहा है कि दूसरी या तीसरी सूची में उन नामों को शामिल कर लिया जाएगा जब राजनीतिक दलों की सूचियां आना शुरू हो जाएंगी?
देखिए रोमिता, अगर हम बात करें तो राहुल गांधी जैसे हर मंच से कहते हैं कि अपराधी मुक्त राजनीति होनी चाहिए, अपराध मुक्त राजनीति होनी चाहिए, और राहुल गांधी ने एक अभी यहाँ पर एक कांग्रेस में ये भी कहा है कि अपराध, गंभीर अपराध नहीं होने चाहिए कांग्रेस कैंडिडेट के ऊपर, स्वच्छ छवि का होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो ये माना जा रहा है जिस प्रकार से पहली सूची में जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि हेमंत कटारे का नाम नहीं है, एक मामला सामने आया, तो कुल मिलाकर ये माना जा सकता है कि कांग्रेस फिलहाल ये दागी विधायकों या दागी उम्मीदवार हैं उनसे परहेज कर रही है, उनसे दूरी बनाए हुए। हो सकता है दूसरी या तीसरी जो सूची आए, क्योंकि पहली सूची है, पहली सूची में अधिकांशतः वो नाम है, वो विधानसभा सीटों के नाम है, 80 विधानसभा सीटों के नाम है जिन पर या तो दावेदार कम है या फिर जो कंफर्म है जीत सकती है पार्टी, उन्हीं की सीटों के नाम दिए गए हैं।
हम्म। जी।
दो या तीन लोगों की जिन सूचियों में पैनल है, लगभग वो सूची जो 130 विधायक दावेदारों की रहेगी वो दो और तीन सूची निकलेगी, लगभग तीन सूची कांग्रेस निकालेगी।
हम्म।
तीन चरणों में कांग्रेस यहाँ पर अपने कैंडिडेट डिक्लेयर करेगी।
जी।
पहली सूची में 80 नाम होंगे, दूसरी सूची में भी लगभग ये माना जा रहा है कि 80 नाम होंगे, और तीसरी सूची की हम यहाँ बात करें तो लगभग 50 नाम या 40 नाम जो रहेंगे, बाकी बचे हुए नाम वो रहेंगे।
हम्म।
तो कुल मिलाकर यहाँ ये माना जा रहा है कि कांग्रेस दागियों से इस बार थोड़ी दूरी बनाकर रखेगी। हाँ, बागियों से जरूर कांग्रेस की दूरी नहीं रहेगी, क्योंकि कमलनाथ जैसा कि कह चुके हैं कि बागी भले ही किसी पार्टी का हो, जिताऊ उम्मीदवार होना चाहिए। और इस बात के संकेत हमें साफ मिल रहे हैं कि पद्मा शुक्ला ने बीजेपी कुछ दिन बीजेपी छोड़ कांग्रेस को दामन थामा है, और उनका ये हमारी जानकारी के मुताबिक विजय राघवगढ़ से टिकट कंफर्म किया गया पहली सूची में।
हम्म।
तो यह माना जा रहा है कि बागियों से कांग्रेस किसी प्रकार का परहेज नहीं करेगी, बागियों को जो जिताऊ बागी होंगे उनको कांग्रेस मैदान में ताल ठोक कर उतारने वाली है।
जी।
जी।
शुक्रिया सुनील जी तमाम जानकारी साझा करने के लिए।